Hi guys, my name is Shashi. Running is my passion. I am a long distance runner, but this is not my profession. मेरा प्रोफेशन कुछ और है। रनिंग मैं पैशन के लिए दौड़ती हूँ। मैं रोज़ाना कम से कम दो घंटे दौड़ती हूँ और संडेज़ को मैं चार घंटे दौड़ती हूँ। वीक में मैं hundred to hundred and thirty kilometre तक रन करती हूँ। अक्सर लोग ये सोचते हैं कि मेरे पास दौड़ने के अलावा कोई काम नहीं है और मैं दिन भर दौड़ती ही रहती हूँ, पर ऐसा नहीं है। I am a working woman, I have a full time job. इसके अलावा I am a housewife, I have two children. घर पर बच्चों की ज़िम्मेदारी, घर का कामकाज भी मैं करती हूँ। मैं रहती देहरादून में हूँ, लेकिन मेरा ऑफिस सहारनपुर में है। दोनों शहरों के बीच में 70 किलोमीटर का डिस्टेंस है। डेली मैं तीन घंटे ट्रैवल करती हूँ जाने के लिए और तीन घंटे आने के लिए। रोज़ सुबह मैं चार बजे उठ जाती हूँ। साढ़े चार बजे से लेकर साढ़े छः बजे तक मैं रन करती हूँ। वापस आकर मैं अपनी फैमिली के लिए ब्रेकफास्ट बनाती हूँ। ब्रेकफास्ट खाने के बाद रेडी होती हूँ ऑफिस के लिए। I am a YouTuber also. अपने बिजी शेड्यूल में से मैं थोड़ा टाइम निकालती हूँ अपने यूट्यूब चैनल के लिए वीडियोस बनाने के लिए। जब मैं बस में ट्रैवल कर रही होती हूँ ऑफिस जाने के लिए, उस दौरान मैं अपने वीडियोस को बस में बैठते हुए एडिट करती हूँ। आजकल कोरोना की वजह से मैं घर से ही काम कर रही हूँ ऑफिस का, और हमारे पास आजकल कोई मेड भी नहीं है, तो मेड का सारा काम भी मैं ही करती हूँ, जैसे झाड़ू लगाना, पोछा लगाना, बर्तन धोना, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। रोज़ शाम को मैं आधा घंटा स्ट्रेंथ ट्रेनिंग करती हूँ, मतलब वेट्स से मैं ट्रेनिंग करती हूँ अपर बॉडी और लोअर बॉडी की। मेरे फ्रेंड्स अक्सर मुझसे पूछते हैं, how do you manage to do so many things and from where do you get energy to do so many things. तो आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगी how do I manage to do so many things. देखिए, हम सभी के पास 24 घंटे का समय होता है। ऐसा नहीं है कि किसी के पास 28 आवर्स हैं एक दिन में, सबके पास 24 घंटे ही होते हैं एक दिन में। पर इन 24 घंटों में कुछ लोग बहुत कुछ अकॉम्प्लिश कर लेते हैं और कुछ लोग कंप्लेन ही करते रह जाते हैं कि भाई हमारे पास बहुत सारा काम है लेकिन टाइम नहीं है करने के लिए। It's all about time management. Time management के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, that is to find out what are your priorities. आपकी प्रायोरिटीज़ क्या हैं लाइफ में। Let me share what are my priorities. I have basically three priorities in my life and all these three things are equally important for me. I am a working woman. मेरे जॉब से मुझे सैलरी मिलती है, that is my bread and butter, तो वो मेरे लिए इंपॉर्टेंट है and I take it seriously. I am married, I have children. मेरी फैमिली मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, वो मेरी प्रायोरिटी है। इसके अलावा रनिंग इज़ my passion, वो भी मेरी प्रायोरिटी है।
Life without passion is lifeless. इसलिए मैं समझती हूँ passion भी बहुत ज़रूरी होता है और हमें उसको प्रायोरिटी समझना चाहिए। Now to do well in my job, to look after my family and to pursue my passion, I need to be healthy and fit. तो मेरी फिटनेस और हेल्थ भी मेरी प्रायोरिटी है और वो बहुत इंपॉर्टेंट है। I always take care of my nutrition, my rest and recovery and my fitness and exercise. चाहे कितने भी बिजी क्यों ना हों, मैं रोज़ एक्सरसाइज करती हूँ और रोज़ दौड़ने जाती हूँ। मेरे दिन की शुरुआत ही दो घंटे की दौड़ से होती है। So the most important thing is to find out what are your priorities और अपनी प्रायोरिटीज़ को अपना टाइम दीजिए। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज़ है टू फॉर्म हेल्दी हैबिट्स। अच्छी आदतें बनाइए। फॉर एग्जाम्पल, मैंने सुबह उठने की आदत बना रखी है। चाहे कुछ भी हो जाए, मैं सुबह चार बजे हर हाल में उठ जाती हूँ। अब ये आदत इतनी मजबूत हो चुकी है कि मुझे अलार्म के रिंग करने का इंतज़ार नहीं करना पड़ता। अलार्म रिंग करने से पाँच मिनट पहले ही मैं उठ जाती हूँ। Getting up early gives me plenty of time to do all the things that I want to do. सुबह सुबह मैं अपना रन कंप्लीट करती हूँ सो that वापस आने के बाद मैं घर की बाकी की जिम्मेदारियाँ पूरी कर सकूँ, जैसे खाना बनाना, बच्चों की देखभाल करना, साफ़ सफाई करना एक्सेट्रा। मैं आफ्टरनून में नैप ज़रूर लेती हूँ, चाहे वो आधे घंटे के लिए क्यों ना हो, क्योंकि आधे घंटे का नैप आपकी बॉडी को पूरा रिफ्रेश कर देता है। After the lunch you must try to relax. तो ये मैंने एक हेल्दी हैबिट बना रखी है। इसके अलावा I have made a habit to be disciplined. मैंने दिन भर में जो भी करना है उसको मैं ज़रूर करती हूँ अगर मैंने तय किया है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने डिसाइड किया है कि आज मैंने लंच में सो एंड सो डिश बनानी है, तो मैं उसको बनाऊंगी, चाहे कितना भी टाइम लगे। मैंने अगर आज डिसाइड करा है कि मैं अपनी बेटी को एक घंटा पूरा डिवोटेड होकर पढ़ाऊंगी, तो मैं वो ज़रूर करूंगी। सारे डिस्ट्रैक्शंस को मैं दूर रखूंगी, फ़ोन को मैं जाकर छुपा दूंगी कहीं, किसी से बात नहीं करूंगी और अपनी बेटी पर पूरा फोकस करूंगी। अगर उसका कल टेस्ट है तो मैं उसे अच्छे से पढ़ाऊंगी, उसको रिवाइज कराऊंगी चीज़ें। All these things require discipline and commitment. जो मैंने कमिट कर लिया अपने साथ, मैंने ये करना है तो करना है, फिर उसके साथ कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं। अगर किसी दिन मैं डिसाइड कर लूँ कि आज मैंने 50 किलोमीटर रन करना है, तो फिर चाहे दुनिया इधर से उधर हो जाए, मैं 50 किलोमीटर दौड़ने के बाद ही घर पहुंचती हूँ। और घर वालों को पहले से बता देती हूँ कि आज मैं लंबा दौड़ने वाली हूँ, और वो बाकी का जो घर का काम वाम है वो मेरे एब्सेंस में संभाल लें। कोई भी काम मुश्किल नहीं होता अगर आप उसकी आदत बना लें। तीन साल पहले जब मैंने दौड़ने की शुरुआत की थी, तब सिर्फ आधा घंटा दौड़ना भी मुझे बहुत भारी लगता था, पर मैं कमिटेड रही, प्रैक्टिस करती रही और धीरे धीरे दौड़ने की आदत इतनी मजबूत हो गई कि अब रोज़ाना दो घंटा दौड़ना तो जैसे कुछ भी नहीं लगता। So you need to find out what you want to achieve from your life, what are your goals, whether they are small or big, And if you want to achieve those goals, nobody can stop you. Just form healthy habits of discipline, commitment and hard work. तीसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है not to try to be perfect. Perfect होने की कोशिश मत कीजिए, रादर इम्प्रूव होने की कोशिश कीजिए। अगर आप परफेक्शन के पीछे भागेंगे तो आप हमेशा डिससेटिस्फाइड रहेंगे। मेरी कोशिश यही रहती है कि मैं एक अच्छी माँ बनूं, एक अच्छी होम मेकर बनूं, अपने जॉब में मैं अच्छा करूं और एक अच्छी रनर बनूं। मेरे दिन भर की जो एक्टिविटीज़ होती हैं वो इन्हीं गोल्स को अचीव करने के लिए होती हैं। But all days are not alike. कोई दिन ऐसा होता है जब मैं you know अपने बच्चों पर बहुत ध्यान देती हूँ, उनको अच्छे से पढ़ाती हूँ, अपने घर की साफ़ सफाई बहुत अच्छे से करती हूँ, सुबह दौड़ के भी अच्छे से आती हूँ, सब कुछ परफेक्ट होता है। पर कोई ऐसा भी दिन होता है जब मेरा रन बहुत बेकार जाता है, बहुत धीरे दौड़ी, अच्छा परफॉर्म नहीं किया, या कोई ऐसा दिन होता है कि मुझे बच्चों को पढ़ाने का मन नहीं करता, मेरे को इरिटेशन हो रही होती है, या कोई ऐसा भी दिन होता है मुझे घर की साफ़ सफाई करने का दिल नहीं करता कि भाई आज पोछा लगाने का मन नहीं है। So all days are not perfect. I do not try to be perfect. मेरी कोशिश होती है कि मैं अच्छा करूं, हर क्षेत्र में अच्छा करूं, पर कोई ऐसा दिन आए जब मैं ना कर पाऊं तो फिर मैं उस दिन अपने आप को कोसती नहीं हूँ और ये डिसीजन नहीं बना लेती कि I am bad at this और I am bad at that. अगर सडनली किसी दिन मुझे ये रियलाइज़ हो I have not been spending much time with my son, I should spend some time talking to him, so I would go and talk to him. You know, जहाँ भी मुझे अपने अंदर किसी चीज़ में कमी लगती है तो मैं उसे सुधारती हूँ, पर अपने आप से कभी ये उम्मीद नहीं करती कि मैं every day I would be a great mom and every day I would be a perfect home maker, a great runner. No, I try to improve but I do not try to be perfect. चौथी इंपॉर्टेंट चीज़ है to stay away from negativity. You know, sometimes what happens, you are doing something good in your life but people are not happy about it, they are jealous, sometimes they pass negative comments. तो ये जो नेगेटिविटी है, do not let it affect you. Negativity बाहर भी होती है और अंदर भी होती है, तो जो हमारे अंदर की नेगेटिविटी है उससे हमें ज़्यादा नुकसान होता है। If you want to achieve something, you want to do something, और उससे पहले आपके अंदर ये नेगेटिविटी आ जाए कि मैं नहीं कर पाऊंगी या मेरे अंदर वो क्षमता नहीं है, इस तरह की नेगेटिविटी से भी आपने अपने आप को दूर रखना है। पांचवी इंपॉर्टेंट चीज़ है multitasking. Multitasking is an art. If you master it, you can save a lot of time and you can do different things together. For example, अक्सर जब मैं खाना बना रही होती हूँ तो मैं अपने बच्चों को पढ़ाती भी हूँ। फॉर एग्जाम्पल, सपोज़ कल उनका टेस्ट है तो मैं खाना बनाते बनाते उनको लेसन रिवाइज कर, करवा दूँगी, क्वेश्चन आंसर पूछ लूँगी। Just look at this video and you'll get to know how I do it.
आसमानों में पतंगों उड़ रहे हैं।
नहीं नहीं, फिर से, आसमान में पतंग उड़ रही है, वचन बदलिए,
आसमान में पतंगे उड़ रहे हैं।
उड़ रही है, ठीक है।
अगली इंपॉर्टेंट चीज़ है to ask for help when you need it. Don't try to be a super woman who want to accomplish everything and do everything by herself. जब मुझे ज़रूरत महसूस होती है तो मैं अपने हस्बैंड से हेल्प मांगती हूँ घर का काम करने के लिए, बच्चों को पढ़ाने के लिए मैं उनसे हेल्प मांगती हूँ कि I am teaching the son, you teach the daughter. मैं अपने बच्चों से भी हेल्प मांगती हूँ घर का काम करने के लिए। कभी कभी मैं अपने बच्चों को रिस्पॉन्सिबिलिटी देती हूँ, चलो तुम उस कमरे में पोछा लगाओ, तुम उस कमरे में पोछा लगाओ। कभी मैं अपने बेटे को बोलती हूँ चलो तुम सैलड काटो। So I always ask for help when I need it and I don't try to do everything by myself. The last and the most important thing is to take care of yourself. You are a human being. You are not a god or a superwoman. You get tired. Sometimes you are frustrated. Sometimes you need more time to relax and rest. अपने आप को कभी-कभी पैम्पर भी करो। You know, आप इतनी मेहनत करती हो तो कोई ऐसा भी दिन होना चाहिए जब आप पूरा रिलैक्स करो। अपना ध्यान रखो, अपनी न्यूट्रिशन का, फूड का, हेल्दी खाना खाओ, एक्सरसाइज रोज़ करो ज़रूर, बिकॉज एक्सरसाइज से आपके अंदर स्ट्रेंथ आएगी। No matter how busy you are, try to find time to do the things which you really enjoy. आपको अगर नेटफ्लिक्स देखना पसंद है तो find some time to watch your Netflix shows. अगर आपको अपनी बहन से फ़ोन पर बात करना पसंद है तो no matter how busy you are, try to find some time every day to talk to your sister. अपनी सोल, अपने माइंड को नरिश कीजिए पॉजिटिव चीज़ें करके और वो चीज़ें करके जो आपको पसंद हैं। So in this video I shared with you how I managed to do so many things in my life, how I managed to achieve so much in 24 hours. I hope you found this video useful. If you did, please give this video a thumbs up.